हेलो स्टूडेंट्स, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। और आज हम बात करेंगे Newton second law of motion में जो formula होता है force equal mass multiply acceleration को, इसको कैसे ड्राइव करना है। ये जो formula है ये Newton second law of motion की डेफिनेशन पर ही है कि the rate of change of momentum is directly proportion to the applied force. जो force होती है वो क्या होती है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है change in momentum upon time. Change in momentum upon time, क्योंकि रेट का मतलब है टाइम। अगर मोमेंटम की बात करें, इसमें मोमेंटम का formula होता है equal mass multiply velocity. Momentum को पी से डिनोट करते हैं, तो इसका formula शॉर्ट में एम बी। अगर इनिशियल मोमेंटम है तो हम लिखेंगे पी आई, आई मतलब इनिशियल, इक्वल एम यू, यानी कि यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी लगा दी तो ये इनिशियल मोमेंटम बन गया। और अगर यहाँ पर फाइनल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी आपको पता है वी से डिनोट करते हैं, तो ये फाइनल मोमेंटम बन गया। Initial momentum M U, final momentum M V. अब इनका डिफरेंस जो होगा वो होगा चेंज इन मोमेंटम, जिसे हम लिख सकते हैं change in momentum M V minus M U upon time, यानी कि टी। अब इसमें से एम कॉमन आ जाएगा तो क्या बचेगा, एफ डायरेक्टली प्रोपोर्शन। अगर हम एम कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास बच जाता है v minus u upon T. अब v minus u upon T की आप वैल्यू फिल कर सकते हैं एक्सेलरेशन, क्योंकि जो एक्सेलरेशन की वैल्यू होती है वो होती है change in velocity upon time. A equal v minus u upon T, change in velocity, ये change in velocity upon time acceleration की वैल्यू होती है। इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा force डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एम, इसकी वैल्यू ए, एम ए, जा कह सकते हो एम मल्टीप्लाई ए।
अब प्रोपोर्शनल का साइन हटाने के लिए हम क्या करते होते हैं, कांस्टेंट वैल्यू पुट करते होते हैं, यानी कि के। अगर हम ये वाला साइन हटाना है, इक्वल करना है, तो यहाँ पर हम लगाएंगे के। के क्या होता है, कांस्टेंट वैल्यू होती है, जिसे आम तौर पर साइंटिस्ट क्या पुट करते हैं, के की वैल्यू वन। अगर हम यहाँ पर वन पुट करेंगे तो force का formula क्या बन जाएगा, मास मल्टीप्लाई एक्सेलरेशन। तो इस तरह से ये Newton second law of motion का formula ड्राइव हो चुका है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.